सब्सक्राइब करें Tech Help in Hindi YouTube चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं Tech Help in Hindi YouTube चैनल इस वीडियो के दो दोस्तों आपको जानकारी देने वाला हूं सब्सक्राइब के बारे में काफी लोगों का पूछन आए कि BNB Coin अभी देख रहे होंगा अब BNB के जो स्टेकिंग थी जिसमें 65% एन अन्वल पर रिल्ड के इसाब से रिटन मिल रहा था और साथ में 50% का जिसकी मैंने कली वीडियो भी बनाई थी और अब BNB का प्राइस हो रहा उसका क्या स्टेटस होने वाला या मत कितना प्राइस पंप हो सकता है कहां तक जा सकता है इस वीडियो में बात बताऊंगा इससे पहले भी मैंने BNB की वीडियो बनाई थी जिस वक्त उसका प्राइस करी पर 0.007 सतोसी के असपास था और 0.0025 सतोसी के असपास है य सब्सक्राइब करें अब अगर आपने अभी तक हमारे कानल टैकल प्राइब नहीं किया इसे लाल प्रन पर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन के साथ यह जो इसको जुरूर दबाएगा लेटेस्ट अपडेट के लिए तो सीधह मैं आपको BNB के चार्ट पर लेकर चलता सब्सक्राइब करें अगर इससके यहां टकाई अSTE करें है है तो आप यहां से क्लियर कर देता है और अगर इसके उपर कलोज होती है नापका हु वह नहीं पर रहती है तो फिर हमारे against Ti Har 003 का रहने वाला जो हमारा first target कहेंगे जिसको हम मैं इसको थोड़ा सा एक काम करता हूं प्राइस का label भी लगा देता हूं ताकि लोगों को यह हमारा इसे थोड़ा से इधर कर दो 26 हां अगर 26 को break करता है तो फिर हम इसको और वो देख सकते हैं जो हमारा यह next है यह आपको इहां पर प्राइस दिखाई दे रहागा इसका इधर आपको दिखा दिया है मैंने और यह जो लाश्ट हमारा target की है तो यह डेव केंडल का चार्ट है इसलिए थोड़ा सा वक्त लग सकता इसमें अगर यह 0.0026 को break कर देता है और उसके पर 4 गंटे तक stable रहता है तो हमारा next target रहने वाला है 0.003 यह थोड़ा सा नीचे लग जया है यह थोड़ा उपर करो मैं यह करी को 0.003 है यह साइद खिशक गया है इसे में थोड़ा उपर कर दो 0.003 है यह तो यह है देखिए दोस्तों 0.003 का रखेगा पीचे के decimal मैं ज्यादा उस पर focus नहीं करूंगा और यहां पर 0.0026 है दूसरा 0.003 है तीसरा है 0.0034 और चोथा है है और वात्य हमारा जो पाँच वह सीघ्ड़ा है देखिए यहां करने के बाद करने बाद यह तो फिर यह आपको कम से कम यहां पर आपको जो हमारा जो नेक्स है 0.0023 तक आप इसको देख सकते हैं और अगर यहां से भी इसने ड्रोप किया तो हम इसको फिर अगेन दुबारा से 0.0017 के आसपास तक देख सकते हैं या वन डे टाउन टाइम फ्रेम के अंदर है यानि कि इस पर मुझे लग रहे मार्केट को किस एंगल से जाना चाहिए तो जैसी नेक्स्ट यहां पर पहुंचता है तो यह थोड़ा दुबारा से रिट्रेस हो कि फिर दुबारा अप जा सकती है क्योंकि इसे पहले भी ब्रेक कर चुका है तो जबेज़ादे मुश्किल होना यह देखने को मिलेगा और अधरवाइस हम यहां पर देखिए अभी जो फोर आउर के टाइडल के गरम बात कर लेते हैं एक पर फोर आउर की कैंडल खोल लेता हूं तो अभी आप देखेंगे फोर आउर की कैंडल क्लोजिंग में भी करीवन करीको चार घंटी ही बचे भी है अगर यह दो आपने फाने में अब बिलकुल सिंपल वे में आपको में बता दिया माप इसके स्क्तर्डिंग जर्टी या प्रोफिड बुकिंग कर सकते हैं एफ प्रोफिड भुकेंग हर prov कर आपना को कि अभी देखिए यहां पर है अगर जिसने पहले से होल्ड किया है तो वो क्या करेंगे अपना 50-70% प्रोफिट यही पर बुक कर लेंगे जिसने अब बिलो में बाई किया हुआ हमने अगर डोलर की बात करते हैं तो मैंने 7 तारीक के आसपास इसको सिगनल दिया था 7 या 8 तारी करेंगे और इसके बाद दुबारा से हम इसको 26-27 की बीच में फिर फोड़ा सा प्रोफिट बुक करेंगे अगर इसके ऊपर जाता है बेडिंग विब्साइट को भी आप जोइन कर सकते हैं हमारी आपको जो भी चाट में शेयर करें आपसे पहले देखने को मिलता रहा है और यह चार्ट में आपको मेरे टेलीग्राम टैकलफ लिए हंदी में भी देखने को मिल जागाए जागाए आपको तरी तरी टोकर सेगे चार्ट अनलिशिस सभी तरह की टेक्निकल अनलिजिस की वीडियो और गाइडेंस दी जाती रहती उसको तुरण जोइन कर लिजेगा इस वोडियों में इतना ही वीडियो को लाइक शेट कमेंट कीजेगा थेंक यू वेरी मुट्च